Hello students and welcome to my channel. In this lecture we'll be dealing with the preparation of the PBS and identification of the various blood cells. तो यहाँ पर हम PBS बनाना भी सीखेंगे, कैसे हम जो है अपने lab में PBS बनाते हैं and identification of the different blood cells जो हम करते हैं वो भी यहाँ पर हम देखेंगे, जो हम PBS के अंडर देखते हैं। Okay, so let's start. तो इसके अंदर हम देखेंगे तो सबसे पहले आता है कि preparation of the peripheral blood smear PBS. This is the full form of the PBS, that is the peripheral blood smear. Uh, now to prepare this, first we need to maintain the uh, aseptic precautions. Uh, we have to take the aseptic precautions, and these are, uh, we have to pour the spirit on the finger, and then after pouring it we have to rub it with the cotton and wait until it dries. After that we prick the finger with the sterile needle or the lancet. This is the lancet जो इसके अंदर होती है और ये पूरा पेन होता है, ठीक है। We have to do this. और यहाँ पर एक छोटी सी एक blood ड्रॉप निकलेगी। ओके, collection ऑफ blood हमने इससे पिछले वाले लेक्चर के अंदर डील किया था कि कैसे हम collection ऑफ blood करते हैं और कौन सी फिंगर्स का यूज़ करते हैं। Okay, the third step in this PBS making is to discard the first drop of the blood. क्यों करते हैं? क्योंकि उसके अंदर डाइल्यूशन हो सकता है, जो हमारा टिश्यू फ्लूइड होता है वो उसके अंदर आ सकता है, तो इस वजह से हम फर्स्ट ड्रॉप को डिस्कार्ड कर देते हैं। Okay, after discarding, one drop of the blood is put on the slide near the end of that slide. Okay, so near the end, this is the end, this is the slide. Okay, तो बिल्कुल एंड पे नहीं, जस्ट नियर द एंड. हम्म, हम कहाँ पे रखेंगे? यहाँ पर अपना जो एक ड्रॉप ऑफ blood जो हमने निकाला है अभी, वो हम यहाँ पर पुट करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये हमारे पास स्लाइड है, ये रही हमारी स्लाइड, और ये हमारे पास ऊपर ये वाली जो चीज़ है ये स्प्रेडर होता है, ठीक है। हम स्लाइड और स्प्रेडर के बीच में, इसके बाद हम नेक्स्ट, नेक्स्ट जो स्टेप करेंगे वो करेंगे 45 डिग्री का एंगल मेंटेन करेंगे। ये स्लाइड और ये इसके बीच में यहाँ पर हम 45 डिग्री को मेंटेन करेंगे और यहाँ पर एंगल मेंटेन कर करके स्प्रेडर को पीछे की तरफ हम थोड़ा सा लेके जाएंगे, ठीक है। ये blood ड्रॉप है, पीछे की तरफ लेके गए, पीछे की तरफ लेके जाएंगे तो ये सारा का सारा blood जो है इस तरीके से, आप जैसे देख रहे हैं ना यहाँ पर, ये जो है इसके ऊपर इवनली स्प्रेड हो जाएगा, स्प्रेडर के ऊपर इस तरीके से आ जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे पहले हम पीछे लेके गए थे, अब हम इसे यहाँ पर जैसे ही स्प्रेड हो जाएगा, अब इसे आगे फॉरवर्ड पुश करेंगे इस तरीके से, तो ये आगे इस तरीके से पुश करेंगे और ये इस तरीके से हमारा PBS बन जाएगा, ठीक है। This is the thing. So हम जब फास्टली मूव करेंगे, धीरे धीरे नहीं करेंगे, स्प्रेडर को अच्छे से मूव करेंगे तो हमारे पास एक आइडियल smear बनेगा। जो आइडियल smear है उसकी कुछ क्वालिटीज़ होती हैं। क्या?
Even spread of the cells वहाँ पर देखने को मिलते हैं, कहीं पर भी क्लम्पिंग ऑफ द सेल्स, ये ऐसा नहीं है कि सारे के सारे सेल्स एक ही जगह पर रह गए, ऐसा नहीं होता है। No clumping of the cells and along with that blood covering two third of the portion of the slide. ये पूरा पोर्शन ऑफ द स्लाइड का एटलीस्ट ये जो टू थर्ड पार्ट है, ठीक है, ये टू थर्ड पार्ट जो है ये कवर करके रखता है हमारा जो, अ, blood है। हम्म, और इसके साथ साथ it should be tongue shaped spread of the blood, ठीक है, जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे ये टंग शेप्ड है ना, ठीक है, सो ये टंग शेप्ड स्प्रेड हमारे पास होता है, ठीक है। This is the, um, these are the qualities of a ideal blood smear. हम्म, इसके बाद हम blood smear के अंदर कुछ और चीज़ें इंपॉर्टेंट देखेंगे यहाँ पर। वो है हमारे पास कि यहाँ पर कुछ पोर्शंस होते हैं, जब हम इसमें डील करते हैं वो पोर्शंस होते हैं कि ये देखो, ये वाला जो पोर्शन है ये हेड होता है जहाँ पर हमने अपना blood ड्रॉप रखी थी, ठीक है, near the end of the slide, बिल्कुल एंड में नहीं रखना, बिल्कुल बीच में नहीं रखना, नियर द एंड, यहाँ पर हमने यहाँ पर अपनी blood ड्रॉप रखी थी। उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद अगला जो पोर्शन बनेगा वो बॉडी, फिर मोनो लेयर और फिर एक टेल जोन बनेगा। हमारी जो स्टडी होती है, जो मॉर्फोलॉजी हम स्टडी करते हैं, वो पूरी मोनो लेयर वाले या जोन ऑफ मॉर्फोलॉजी के अंदर करते हैं। This is a very important zone and this zone is actually very important because यहाँ पर एक गुड smear हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। सेल्स ना तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्लम्ड होते हैं, ना ही बहुत ज़्यादा स्पार्स होते हैं, एक गुड कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। That's why we study the smear out here over this portion only, ठीक है। This is a very important thing. Okay, next thing यहाँ पर हम डील करते हैं तो पोर द leishman. इसके बाद हमारे पास एक अच्छा आइडियल smear बन गया हमारे पास स्लाइड के ऊपर। इसके बाद हम क्या करेंगे कि हम leishman स्टेन की 8 टू 10 ड्रॉप्स हम इसके ऊपर पोर करेंगे अपनी smear के ऊपर। सो 8 टू 10 ड्रॉप्स हमने पोर करी और फिर हम उसे रख देंगे 2 मिनट्स के लिए, ठीक है। लेकिन हम उसे ड्राई नहीं होने देंगे, हमारी जो स्लाइड है वो पूरी तरह से ड्राई नहीं होनी चाहिए। अगर leishman स्टेन थोड़ा कम हो रहा है, उड़ रहा है, तो हम उस पर थोड़ा सा और डाल सकते हैं 1-2 ड्रॉप। उसके बाद हम क्या करेंगे, पोर करेंगे बफर सॉल्यूशन जो कि 16 टू 20 ड्रॉप्स होना चाहिए, ये रहा, और हम उसे रखेंगे 10 मिनट्स के लिए। जब हम उसे रखेंगे इसे इस तरीके से बना के, तो हम उसे ब्लो करते रहेंगे, blow intermittently to mix it, ठीक है, फूंक मारते रहेंगे धीरे धीरे, ताकि जो इसके ऊपर हमारा वो है, क्या कहते हैं, जो बफर सॉल्यूशन है और जो leishman स्टेन है वो पूरे स्लाइड में इस तरीके से मिल जाए। तो ऐसे करके हम बफ इसके ऊपर क्या करते रहेंगे, फूंक मारते रहेंगे, ठीक है। ये जो हमें यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ दिख रही है, दिस ग्रीनिश लेयर जो हमें यहाँ पर दिख रही है, this is known as scum. This is very important because scum हमारे पास एक गुड आइडियल smear जब बनता है और तब हमें देखने को मिलता है। So this greenish layer is very important. Hmm, अगर ये बन रही है तो that means you had made a good smear. Okay, उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, वॉश करेंगे स्लाइड को। स्लाइड को लेकिन डायरेक्टली हम वॉश नहीं करते हैं टैप के नीचे, हम अपने हैंड को रखते हैं यहाँ पर, अपने हैंड को रखा, अपने थंब को रखा, और अपने जो वाटर है वो उसे वाटर को यहाँ से अपने हैंड के ऊपर से फ्लो होते हुए स्लाइड के ऊपर फ्लो करवाते हैं, डायरेक्टली नहीं करवाते हैं स्लाइड के ऊपर फ्लो, क्योंकि अगर वाटर डायरेक्टली स्लाइड के ऊपर फ्लो करेगा तो जो हमारे सेल्स हैं वो यहाँ से वॉश ऑफ हो सकते हैं, तो उन्हें वॉश ऑफ नहीं होने देना होता है, उन्हें बचाना होता है। तो इसी वजह से हम उन्हें डायरेक्टली टैप वाटर के नीचे नहीं रखते हैं, उसे थंब के ऊपर अपने टैप वाटर को लेते हैं और थंब से फ्लो होते हुए फिर वो स्लाइड पे जाता है, ठीक है। तो ऐसे करके हम इस स्लाइड को वॉश कर लेते हैं। ओके, ओके दिस, और इसके बाद ये वॉश होने के बाद ये जो हमारे पास स्लाइड मिलती है यही हमारे पास एक स्टेन्ड smear होता है, इसी को ही हम microscope के नीचे अब रीड करेंगे, ठीक है, स्टडी करेंगे। अब हम कुछ वाइवा क्वेश्चंस के बारे में डील करते हैं। तो वाइवा क्वेश्चंस में हमारे पास आता है कि what is the use of buffer and Leishman stain का एक्शन क्या है। तो हमने सबसे पहले leishman स्टेन का यूज़ किया। leishman स्टेन को हमने दो मिनट के लिए डाला। leishman स्टेन के अंदर हमारे पास क्या होता है, मिथाइलिन ब्लू होता है, इओसिन होता है और एल्कोहल होता है। जो एल्कोहल होता है वो फिक्सेटिव की तरह वर्क करता है। तो फिक्सेटिव का मतलब ये जो सेल्स होते हैं उन्हें स्लाइड के ऊपर ये स्टिक करवा देता है ताकि उनकी एक्चुअल मॉर्फोलॉजी इंटैक्ट रहे। This is the work of fixative. Eosin और मिथाइलिन ब्लू जो होते हैं ये इन्हें स्टेन करेंगे, लेकिन स्टेन जो करते हैं ये आयोनाइज्ड सेल्स को ही कर सकते हैं, लेकिन अभी सेल्स जो हैं वो अनआयोनाइज्ड फॉर्म में होते हैं। तो दो मिनट तक हम इसे leishman स्टेन में रखने के बाद हम क्या करते हैं, बफर डालते हैं। बफर जो होता है ये एक फॉस्फेट बफर होता है, फॉस्फेट बफर होता है, और ये जो फॉस्फेट बफर होता है इसकी पीएच होती है 6.8। तो ये जो पीएच होती है ये इन सेल्स को आयनाइज कर देती है। जितने भी हमारे पास आरबीसीज हैं, डब्ल्यूबीसीज हैं, प्लेटलेट्स हैं, इन सब सेल्स को ये क्या करती है, आयनाइज कर देती है। और ये जो आयनाइज्ड सेल्स हो जाते हैं इनके अंदर अब इओसिन और मिथाइलिन ब्लू एंटर कर सकता है और इन्हें स्टेन कर सकता है। तो ये फंक्शन होता है हमारे पास बफर का। बफर क्या करता है, आयनाइज करता है सेल्स को ताकि उनके अंदर जो स्टेनिंग है वो हो सके, ठीक है। तो this the function of buffer. और leishman स्टेन जो होता है उसके अंदर तो ये हमारे पास स्टेनिंग मटेरियल्स होते हैं और बाकी alcohol act as a fixative. This is the thing. Next चीज़ के बारे में चलते हैं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक टेबल आ जाती है हमारे पास निकल के। This is a very important table. इसके अंदर हम देख रहे हैं कि हमारे पास वेरियस सेल टाइप्स हैं जो हमें एक PBS के अंदर दिखेंगे। उनका डायमीटर क्या है, उनका न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स, ये सब कुछ दिख रहा है। ये सारी की सारी टेबल हमें याद होनी चाहिए। तो जैसे आरबीसीज के बारे में देखें तो डायमीटर सेवन टू एट आ, ये माइक्रोमीटर होना चाहिए था, माइक्रोमीटर है, सेवन टू एट माइक्रोमीटर। सो ये माइक्रोमीटर में ये सारे साइजेस, तो सेवन टू एट माइक्रोमीटर का होता है। न्यूक्लियस यहाँ एबसेंट होता है। साइटोप्लाज्म में देखें तो पिंक और रेडिश होता है और साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स यहाँ एबसेंट होते हैं। प्लेटलेट्स के अंदर प्लेटलेट्स बहुत छोटे होते हैं, टू टू फोर माइक्रोमीटर, सबसे छोटे प्लेटलेट्स ही होते हैं। तो इसलिए प्लेटलेट्स हमें इस तरीके से ऐसे ग्रुप्स में दिखते हैं, ऐसे छोटे छोटे तीन चार पाँच इस तरीके से ऐसे ग्रुप में दिखते हैं, ठीक है। तो प्लेटलेट्स होते हैं, बाकी प्लेटलेट्स के अंदर न्यूक्लियस एबसेंट होता है, साइटोप्लाज्म पेल रहेगा और यहाँ पर हमारे पास साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स जो हैं वो ब्राउन और पर्पल रहेंगे। अब हमारे पास दो होते हैं, एक तो ग्रेन्युलोसाइट्स और दूसरे ए ग्रेन्युलोसाइट्स। तो ग्रेन्युलोसाइट्स के अंदर न्यूट्रोफिल्स, इनकी परसेंटेज है, जैसे neutrophils forty to seventy percent, eosinophil one to six percent, basophils zero to one percent, monocytes five to ten percent, small lymphocytes twenty to forty percent और लार्ज लिम्फोसाइट्स फाइव परसेंट टू टेन परसेंट के आसपास ये परसेंटेजेस हैं। इसके बाद हम न्यूट्रोफिल्स के अंदर देखें तो साइज़ देखें तो टेन टू फोर्टीन माइक्रोमीटर, ऐसे ईओसिनोफिल का ये माइक्रोमीटर, ये तीनों ही लगभग लगभग सेम डायमीटर के रहते हैं। ऐसे ही लार्ज लिम्फोसाइट्स भी सेम डायमीटर के रहते हैं, लेकिन मोनोसाइट्स जो होते हैं वो थोड़े से छोटे वेरिएबल है, लेकिन इक्वलाइज साइज के रहते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है स्मॉल लिम्फोसाइट्स। स्मॉल लिम्फोसाइट्स जो होते हैं वो सिर्फ सेवन टू नाइन माइक्रोमीटर के होते हैं, तो थोड़े छोटे होते हैं, that's why they are small lymphocytes, ठीक है। This is a mark difference, okay, that these are of seven to nine micrometer, okay. बाकी ऑलमोस्ट सेम रहते हैं जो हमारे पास ही हैं। इसके बाद न्यूक्लियस की बात देखें तो न्यूक्लियस यहाँ पर्पल ब्लू रहता है, पर्पल ब्लू है, हम्म, और पर्पल ब्लू के साथ साथ टू टू सिक्स लोब्स रहते हैं यहाँ पर, हम्म, टू टू सिक्स लोब्स रहते हैं। साइटोप्लाज्म अगर देखूँ तो पिंक पर्पल रहता है ड्यू टू फाइन ग्रेन्यूल्स, और साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्युलेशंस के बारे में, ग्रेन्यूल्स के बारे में देखें तो फाइन रहते हैं, क्लोजली पैक्ड रहते हैं and not seen separately and give the ground glass appearance देते हैं and do not cover the nucleus. ऐसे ही ईओसिनोफिल के अंदर पर्पल या blue two to three lobe and often bilobed यहाँ पर हमारे पास न्यूक्लियस रहता है। साइटोप्लाज्म जो है वो लाइट पिंक और रेड ग्रेन्युलर रहता है, और वहीं पर साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स जो होते हैं वो कोर्स होते हैं, मोटे मोटे होते हैं, और red to brown and do not cover the nucleus. Okay, जैसे हम यहाँ पर देखें तो look at this, is the eosinophil, bilobed यहाँ पर हमें न्यूक्लियस दिख रहा है। इसके साथ साथ हम यहाँ पर देख रहे हैं कि साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स, तो साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स कैसे हैं, कोर्स हैं, ठीक है, कोर्स हैं। Look at this, these are the coarse granules, यहाँ पर हमें देख रहे हैं कितने सारे कोर्स ग्रेन्यूल्स हैं, ठीक है, and do not cover the nucleus, they are not covering the nucleus at all, they are wide apart side में, ठीक है। वहीं पर हम न्यूट्रोफिल्स की बात देखें तो न्यूट्रोफिल्स में भी हमें ये देखने को मिल रहा है, ठीक है, कि they are not seen separately and they are very fine, ठीक है। सो न्यूट्रोफिल्स के अंदर हमें यहाँ पर एक बहुत ही फाइन ऐसे ऐसे ग्रेन्यूल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। ओके, इसके बाद हम आगे आते हैं तो बेसोफिल के अंदर, बेसोफिल के अंदर पर्पल टू ब्लू कलर का हमारे पास न्यूक्लियस रहता है and may be S shaped nucleus रहेगा, और साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स वेरी कोर्स रहते हैं एंड कवर्स द न्यूक्लियस, जैसे हम यहाँ पे भी देख सकते हैं they are covering the nucleus and S shaped यहाँ पर हमें थोड़ा थोड़ा देखने को मिलता है। ज़रूरी नहीं है प्रॉपर एस शेप्ड ही देखने को मिले, लेकिन कभी कभी देखने को भी मिल जाता है, ठीक है, इस तरीके से। ओके, इसके बाद हम आते हैं ए ग्रेन्युलोसाइट्स के अंदर मोनोसाइट। तो मोनोसाइट में पर्पल कलर रहता है और नो विजिबल ग्रेन्यूल ग्रेन्यूल्स, इनमें किसी में भी ग्रेन्यूल्स नहीं देखने को मिलते हैं because they are agranulocytes, very simple. और वहीं पर हम दूसरी चीज़ देखें तो पर्पल कलर का एंड मे बी हॉर्स शू या फिर किडनी शेप्ड रहता है, ठीक है। So this is the monocyte. यहाँ पर हमें ये हॉर्स शू, ज़रूरी नहीं है कि आपको वैसी ही मॉर्फोलॉजी देखने को मिले जैसे आप बुक्स में देख रहे हैं, because this is a practical thing, तो ज़रूरी नहीं है कि वैसी देखने को मिले, ठीक है। इसके बाद हमारे पास स्मॉल लिम्फोसाइट्स की देखें तो वो भी deep blue to violet and single यहाँ पर रहता है and almost fill the cell. Small lymphocyte और लार्ज लिम्फोसाइट में ये डिफरेंस है that this almost fills the cells, जबकि ये two third of the cell को फिल करता है। तो स्मॉल लिम्फोसाइट में आप देख सकते हैं पूरा सेल लगभग ढका ही हुआ है, जबकि यहाँ पर थोड़ा कम सेल है जो कि ढका हुआ है, और यहाँ पर ये लार्ज ग्रेन्युलर लिम्फोसाइट्स यहाँ पर हम देख सकते हैं, और ये स्मॉल लिम्फोसाइट है। तो लार्ज लिम्फोसाइट में जो पूरा पोर्शन होता है उसमें सिर्फ two third of the cell जो है वो न्यूक्लियस से कवर्ड रहता है, जबकि स्मॉल लिम्फोसाइट में ऑलमोस्ट फिल रहता है, ऑलमोस्ट फिल रहता है with the nucleus, with the nucleus, ठीक है। These are the important things, और यही आपसे पूछा जाएगा जब आप अलग अलग सेल्स को स्टडी करेंगे। ये भी देख सकते हैं, ये रहा monocyte, hmm, monocyte, this is a monocyte, so this is a kidney shaped यहाँ पर देखने को मिलता है। इओसिनोफिल बाइलोब मोस्टली देखने को मिलता है, और ग्रेन्यूल्स होते हैं which do not cover the nucleus. Hmm, neutrophils ये मल्टी लोब्ड होते हैं, मल्टी लोब न्यूक्लियस यहाँ पर देखने को मिलता है। बेसोफिल कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा विच कवर्स द न्यूक्लियस, यहाँ पर जो ग्रेन्यूल्स होते हैं, और ये लिम्फोसाइट है। हम्म, ये हमारे पास आर बी सीज हैं, ये आर बी सी है, ये आर बी सी है, और यहाँ पर ये जो छोटे-छोटे दिख रहे हैं, देखो ये जो छोटे-छोटे दिख रहे हैं यही हमारे पास प्लेटलेट्स हैं। दीज आर द प्लेटलेट्स, ये छोटे-छोटे दिख रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे प्लेटलेट्स होते हैं। And with this we end up this lecture. Thanks for watching and do please subscribe my channel. Thank you.